मैं मरना तो चाहता नहीं हूँ, पर आज हालात कुछ ऐसे हैं कि जीने की भी इच्छा नहीं है।
उत्तर प्रदेश के मेरठ में विद्या प्रकाशन के एक कर्मचारी ने नौकरी के तनाव में सल्फास खाकर आत्महत्या कर ली। कर्मचारी ने सुसाइड से पहले एक वीडियो भी फेसबुक पर शेयर किया है। कर्मचारी का आरोप है कि विद्या प्रकाशन में काम करने वाले टीम लोग यशपाल सिंह, गौरव माहेश्वरी और नेहा गौतम पर संगीन आरोप लगाए हैं। वायरल वीडियो के मुताबिक इन व्यक्ति ने अपना नाम अमित चौधरी बताते हुए कहा है कि विद्या पब्लिकेशन मेरठ में नौकरी करता था, लेकिन अचानक उसे नौकरी से निकाल दिया गया। अमित ने आरोप लगाया कि Yashpal Singh department incharge, Gaurav Maheshwari printing supervisor, Neha Gautam H R manager उसे परेशान करते थे। पाँच महीने पहले उसकी आंख का ऑपरेशन हुआ था, इसी के चलते वह ऑफिस नहीं जा रहा था। नौ मार्च को वह ऑफिस पहुंचा तो नेहा गौतम ने उसे काम पर आने से मना कर दिया और उसे नौकरी से निकाल दिया। आरोप है कि दो हज़ार सत्रह में भी इन तीनों ने उसे नौकरी से निकलवा दिया था, जिसके बाद दो हज़ार अठारह में वह किसी तरह दोबारा नौकरी पर लगा, लेकिन तीनों कर्मचारी बेवजह उसे परेशान करते थे और जब उसे नौकरी से निकाल दिया। अमित ने वीडियो में कहा कि वह जिंदगी से तंग आ गया है, इसीलिए आत्महत्या करने जा रहा है, जिसके बाद उसने सल्फास खाकर जान दे दी। वहीं टीपी नगर पुलिस मामले की जांच कर रही है।
क्या नाम है आपके भाई का?
अमित चौधरी।
क्या करते हैं वो?
विद्या प्रकाशन में जॉब कर।
फिर क्या हुआ?
क्या हुआ उसने जो है मतलब उसके फैक्ट्री में, वहीं कंपनी में उसके तीन आदमी ने, भैया उसने वीडियो डाल रखी है, वीडियो अपलोड कर रखी है उसने, उस वहाँ उसको फैक्ट्री मालिक ने भी टॉर्चर किया है और तीन
तीन आदमी ने टॉर्चर करा, पूरा सबूत है भैया।
चार पाँच महीने तो उसकी
बंदे
ये छल की तो कोई जरूरत नहीं है,
पेमेंट नहीं मिल रही थी, उसके बाद बेड
नहीं नहीं और
सारा सबूत दिया।
रेस्ट पे भी था वो।
हमने घर भी बता दिया उनका, जब भी नहीं रात आए उन्होंने, मेरा बच्चा खत्म हो गया
और तीन बंदे हैं जिनके उसने खुल के नाम ले रखे हैं बिल्कुल।
जी, किस किस के नाम लिए बहन जी उन्होंने?
और मेरा बच्चा इस दरोगा ने खत्म करा।
नेहा गौतम, यशपाल मलिक और गौरव माहेश्वरी।
मैं अपने को सही टाइम पे दिखा लेती, वो कहते नहीं तो दारू पी
और नेहा गौतम।
फिर आपने पुलिस से शिकायत नहीं करी?
रखी, दारू तो ये खुद पी
किसके?
पुलिस से?
रहे।
पुलिस तो मेरे भाई के पास में जाके भी नहीं झांकी है।
होगी हमें शिकायत करते करते किसी ने कार्रवाई
फिर भर्ती किसने कराया उस अस्पताल में?
भर्ती भर्ती दीपक कुमार ने कराया, लेकिन भर्ती कराने के बाद में कोई वो नहीं है रिस्पॉन्सिबिलिटी, कुछ भी बिल्कुल भी।
चार बार यहाँ आए हम। हाँ
अच्छा, उन्होंने जहर कहाँ पे खाया था?
जहर वहाँ हुकुम रेस्टोरेंट में वो होटल वाले ने फ़ोन किया उनको, क्योंकि वो चौकी वहीं पास में पड़ती है, उन्होंने आकर उसको भर्ती तो करा दिया, लेकिन उसके बाद में कोई कार्रवाई नहीं।
उसके बाद में अब तक
रात को
उसके बाद
भी
एस ओ के पास
बोल रहे हैं कि शराब पी रखी थी।
मेरा बेटा खत्म हो गया, अब तक भी कोई गया नहीं,
रात को एस ओ के पास में फ़ोन किया, दरोगा के पास में फ़ोन किया, तीन चौकी का खून दे दी बिल्कुल, और तीन चक्कर जो यहाँ के लगा दिए थाने के, लेकिन कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी कुछ भी नहीं थी, ना तो एक भी गिरफ्तारी हुई, कुछ भी बिल्कुल भी ना ही मेरे भाई के पास में कोई गया।
एक भी आदमी वहां गया नहीं।
के कर्मचारी अमित चौधरी ने कल शाम को आत्महत्या कर ली। उनके परिजनों ने एक तहरीर दी है जिसमें उन्होंने आरोप लगाया है कि विद्या प्रकाशन के मालिक और उनके अन्य कर्मचारियों ने उसके साथ दुर्व्यवहार किया, मारपीट किया, इस प्रताड़ना से वो तंग आके आत्महत्या कर लिया है। इस तहरीर के आधार पर मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है और आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही है।